इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक हैं श्री सुरेंद्र कुमार मोदी, श्रीमती सुधा मोदी, पुत्र एवं पुत्रवधु श्री सुदीप कुमार मोदी, श्रीमती हेमा मोदी, भाई एवं भाभी श्री राकेश कुमार मोदी, श्रीमती कीर्ति मोदी, श्री सतीश कुमार मोदी, श्रीमती सरिता मोदी, भतीजा एवं भतीजी प्रियंक मोदी, सची मोदी, सम्यक मोदी, श्रेया अनिका, अव्यय, अव्यान मोदी एवं समस्त मोदी परिवार, Katni, Madhya Pradesh. Firm Surendra stationery mart, Katni, Madhya Pradesh. Modi enterprises, Katni, Madhya Pradesh.
अगली गाथा है कल्याण आलोचना की आठवें नंबर की गाथा है। उच्चारण करें, मिलान करें। माया पिया कुडम्बो सुजन जनो को बिनावई सत्थे, एगागी भमई सदा नहीं बियो अति संसारे। हाँ, एक साथ ध्यान दें, मैं पढ़ रहा हूँ। माया पिया कुडम्बो सुजन जनों को विनावई सत्थे, एगागी भमई सदा नहीं बियो अति संसारे। माता पिता कुटुंबः स्वजन जनः कोपि न याति सह एकाकी भ्रमति सदा नहीं द्वितीयो अस्ति संसारे। इसकी संस्कृत छाया हो गई। माया पिया माता पिता, क्या? माया पिया माता पिता, कुडम्बो, कुडम्बो कुटुंब, माता पिता और फिर कुटुंब, सुजन जनो स्वजन और परिजन आदि, स्वजन परिजन आदि, अपना परिवार और पड़ोसी का परिवार, परिजन पड़ोसी, स्वजन अपने बंधु, को भी कोई भी सत्य नावई साथ में नहीं जाते। एगागी यह जीव, एकागी मतलब एक अकेला, एक अकेला यह जीव भमई भ्रमण करता है ही निश्चय से संसारे इस संसार में साथी बियो न अति कोई दूसरा नहीं है। क्या बात।
हैं? क्या कह दिया? माता पिता कुटुंब स्वजन परिजन आदि कोई भी साथ में नहीं जाते। कहाँ तक साथ में जाते हैं? कमला चलत न पैड़ जाए मरघट तक परिवारा। अपने अपने सुख को रोवे पिता पुत्र दारा। बस जो मेले में पंथी जन मिल नेह फिरे धरते, ज्यो तरुवर पर रैन बसेरा पंछी आ करते। कोस कोई दो कोस कोई फिर उड़ थक थक हारे, जाए अकेला संग हंस संग में कोई न पर मारे। क्या बात है, पंक्तियां लिखी हैं, सिद्धांत की बातें हैं, शास्त्र की बातें हैं, जो घटित होता है वो लिखा गया है, व्यक्तिगत नहीं है, ये तो सार्वजनिक बात है, सत्य बात है। क्या लिखा है? इस संसार में परिभ्रमण करते हुए जीव के साथ माता पिता आदि परिवार कुटुंब के लोग कोई भी साथ नहीं जाते। इस संसार में परिभ्रमण करते हुए जीव के साथ माता पिता आदि परिवार और कुटुंब आदि के कुटुंब है, ये सभी ये लोग कोई भी साथ नहीं, साथ जाना तो चाहते हैं, कोई मना थोड़ी कर रहा है जाने के लिए, नहीं हम हमें ले चलो, हम चल रहे तुम्हारे साथ, चलो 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 चलो। अरे मना थोड़ी कर रहे हैं ना, वो तो जाना चाहता है, ये हमारा, ये हमारा, ये हमारा, हम भी चलेंगे, हम भी चलेंगे, हम भी चलेंगे। भावना भा सकते हो, मोह के परिणाम से भावना भाई जा सकती है, लेकिन हमारे तुम्हारे हाथ में है क्या? जोड़ लिया, जोड़ लिया, जोड़ लिया, जोड़ लिया, ठीक है जोड़ लो, अब जब तक है तब तक जुड़ा हुआ है, और जब जाने का समय आया तो जो जोड़ा हुआ सामान भी रख लो, हाँ रख लो, यहीं पर रख दो, रखो, रखा रहने दो। फिर रखा रखे रहने के बाद जब तुम जाने लगते हो तब फिर क्या होता, वहीं रखा रहता है। नहीं नहीं, हम पहले ही से कह के जाएंगे कि हमारे साथ वहां तक भेज देना, हम वहां तक भेज देंगे, वहां तक भेज देंगे। वहां भेजने के बाद क्या होगा?
अरे सामान तो सामान, एक तिनका भी तुम्हारे साथ परभव में जाने वाला नहीं है। छुपा करके ले जाएंगे हम, कोई देख नहीं पाएगा। छुपा लो, जेब बना लो अच्छे, अंदर ऊपर का अलग बना लो, अंदर के अलग बना लो, कुर्ता की अलग बना लो, पजामा की अलग बना लो। हम्म, बच्चे नकल रखते थे ना, पैंट में, चड्डी में, यहाँ वहाँ कहीं भी रख लो, छुपा लो, माँ साहब नहीं देख पाएंगे। कॉलर के अंदर रख लो, हैं, चोर जेब बनाए हैं उसमें रख लो। माँ साहब चेक भी करते थे, कभी कभी पकड़ भी लेते थे बच्चों की, कभी कभी नहीं भी पकड़ पाते थे। बच्चे भी होशियारी से अपने यहाँ वहाँ कहाँ कहाँ छिपा के रखते थे। ये फिर भी तुम्हारी चल सकती है नकल बाहर की, छिपा के रख लो, लेकिन परभव में जाना है, कहाँ छिपा के रखोगे बताओ? कहाँ छिपा के रखोगे? कुछ है ही नहीं। शरीर के अंदर रख के ले जाएंगे, शरीर ही छूट जाएगा, शरीर ही यहाँ शमशान में जल जाएगा, तो क्या करोगे? नहीं नहीं, हमारी आत्मा जाएगी तो ले जाने के भाव जा सकते हैं, ले जाने संबंधी तुम्हारे भाव तुम्हारे साथ जा सकते हैं, मोह तुम्हारे साथ जा सकता है, लेकिन वस्तु सामग्री तुम्हारे साथ नहीं जा सकती। सजन रे झूठ मत बोलो, खुदा के पास जाना है, वहां ना हाथी है न घोड़ा है, वहां पैदल ही जाना है। सजन रे झूठ मत बोलो, खुदा के पास जाना है। अब बोलो क्या है? हैं? बहुत पुराना है, लेकिन अध्यात्म है कि नहीं है? तुम्हारे महल चौबारे पड़े रह जाएंगे प्यारे। <laughs> तुम्हारे महल चौबारे पड़े रह जाएंगे प्यारे। बोलो, अब ये पंक्तियां धर्म नहीं है क्या? अध्यात्म नहीं क्या है इनमें? शुद्ध अध्यात्म जो हमारा विषय चल रहा है वही तो इसमें। बताओ, कोई नई बात सुना रहे क्या? क्या कह रहे हैं? देखो, इस संसार में परिभ्रमण करते हुए जीव के साथ माता पिता आदि परिवार कुटुंब के लोग कोई भी साथ नहीं जाते।
यह जीव सदा एक अकेला ही भरी परिभ्रमण करता है। यह जीव एक अकेला ही सदा परिभ्रमण करता है और अपने किए हुए कर्मों का फल स्वयं भोगता रहता है। अपने किए हुए कर्मों का फल स्वयं भोगता रहता है, भोगता रहता है। कर्मों का फल तो सबको मिलता है, किसको नहीं मिलता बताओ? कर्मों का फल मिलता कि नहीं मिलता? भैया कर्मों का ही फल तो मिल रहा है और मिल क्या रहा है? मिल क्या रहा? कर्मों का फल ही तो मिल रहा है। इसके अलावा और क्या है? कर्म किसे कहते हैं? कर्म किसे कहते हैं? जीव के राग द्वेषादिक परिणामों के निमित्त से। क्या? जीव के राग द्वेषादिक परिणामों के निमित्त से कर्म की परिभाषा बना रहे हैं। कर्म किसे कहते हैं? जीव के राग द्वेषादि परिणाम। अब राग द्वेष किसमें होते हैं? जीव में ही तो होते ना। जीव के अलावा किसी द्रव्य में नहीं है। पुद्गल में नहीं, धर्म धर्म आकाश काल में नहीं, केवल जीव में। भाव कर्म तो हमारा राग द्वेष है। उस भाव कर्म से ये द्रव्य कर्म ज्ञान वर्णादि और इन द्रव्य कर्मों से शरीर सामग्री आदि ये नौ कर्म। सीधी सीधी बात क्लियर तो है। जीव के राग द्वेषादिक परिणामों के निमित्त से कार्मन वर्गणा रूप जो पुद्गल स्कंद जीव के साथ संबंध को प्राप्त होते हैं उन्हें कर्म कहते हैं। कर्म की परिभाषा ये बन गई। और ऐसे कर्मों का फल जीव भोगता रहता है। जीव ने कर्म किया है, अपने भावों से कर्म को बांधा है, बंधा हुआ कर्म उदय में आएगा, उदय में आएगा तो अपनी प्रकृति के अनुसार फल देगा। क्या? अपनी प्रकृति के अनुसार फल देगा। अब अगर शुभ कर्म है तो फल अलग मिलेगा, अशुभ कर्म है तो फल अलग मिलेगा। शुभ कर्म किसे कहते हैं? जिस कर्म के उदय से इष्ट वस्तु की प्राप्ति होती है। क्या? जिस कर्म के उदय से इष्ट वस्तु की प्राप्ति होती है उसे शुभ कर्म अथवा पुण्य कर्म कहते हैं।
जिस कर्म की वजह से, जिस कर्म के उदय से इष्ट वस्तु की, इष्ट वस्तु जो अच्छी लगे, क्या इष्ट किसे कहते हैं? जो अच्छा लगे उसे इष्ट कहते हैं। तो जिस कर्म के उदय से इष्ट वस्तु की प्राप्ति होती है उसे शुभ कर्म अथवा पुण्य कर्म कहते हैं। शुभ कर्म आता है सब अनुकूल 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 अनुकूल। पुण्य कर्म का उदय चल रहा है, अनुकूल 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 अनुकूल। जंगल में भी हो तो नगरी बस जाए, मंगल मंगल हो जाए जंगल में भी। और अशुभ कर्म आ जाए तो महल में भी वीरानियां छाने लगती हैं। क्या? हाँ, महल में भी वीरानियां छाने लगती हैं। अशुभ कर्म किसे कहते हैं? जिस कर्म के उदय से अनिष्ट दुखदाई वस्तु की प्राप्ति होती है। जिस कर्म के उदय से अनिष्ट अर्थात दुखदाई वस्तु की प्राप्ति होती है उसे अशुभ कर्म अथवा पाप कर्म कहते हैं। अशुभ कर्म अथवा पाप कर्म कहते हैं। देखो, जब पुण्य कर्म का उदय आता है तो बाह बाही होती रहती है, लोग पूछते हैं, आगे पीछे चलते हैं, और क्या सेवा की जाए, और क्या सेवा की जाए, कुछ तो बताओ, कुछ तो बताओ। उनका पेट भरा है और हजार लोग पूछ रहे और कोई सेवा, और कोई सेवा, पेट भरा है और क्या सेवा बताएं। और जिसके लिए कुछ नहीं मिला उसे पूछने वाले नहीं है कोई। बताओ, पाप कर्म का उदय आता है तो मिला भी नहीं और कोई पूछने वाला भी नहीं मिल रहा। अब कर्म का उदय है, अब हम इसमें अरे उसका ऐसा क्यों हो रहा, हमारा ऐसा क्यों नहीं हो रहा, उसका ऐसा क्यों हो रहा, हमारा क्यों नहीं हो रहा, उसका क्यों हो रहा, हमारा क्यों नहीं हो रहा, ये तो हमारी तुम्हारी बात है। शुभ कर्म और अशुभ कर्म। शुभ कर्म को पुण्य कहा जाता है, अशुभ कर्म को पाप कहा जाता है। इस तरह से पुण्य और पाप कर्म का फल पाते हुए यह जीव संसार में परिभ्रमण करता रहता है। देखो, पाप कर्म के उदय से तो परिभ्रमण ज्यादा होता है, कष्टमय होता है। पुण्य कर्म के उदय से भी परिभ्रमण होता है, लेकिन पुण्य कर्म में परिभ्रमण ज्यादा नहीं। हाँ, अगर संसारी संसार का पुण्य है तो बात अलग है, परमार्थ का सातिशय पुण्य अगर है तो मोक्ष मार्ग आगे बढ़ता जाता है, और जितना जितना मोक्ष मार्ग आगे बढ़ता है उतना उतना संसार घटता जाता है।
एक ही बात है ना, मोक्ष मार्ग बढ़ रहा है, इसका मतलब क्या? संसार का मार्ग घट रहा है। क्या मोक्ष मार्ग बढ़ रहा है, इसका मतलब है संसार का मार्ग घट रहा है। संसार का मार्ग बढ़ रहा है, इसका मतलब क्या होगा? मोक्ष मार्ग घट रहा है। दोनों एक साथ थोड़ी बढ़ सकते हैं, दोनों एक साथ नहीं बढ़, दोनों एक साथ घट भी नहीं सकते हैं। एक बढ़ेगा एक घटेगा। मोक्ष का मार्ग बढ़ रहा है, इसका मतलब है संसार का मार्ग घट रहा है। इस तरह से पुण्य कर्म अतिशयकारी सातिशय पुण्य होता है तो परमार्थ को, मोक्ष के मार्ग को आगे बढ़ाता है। देखो दोहा मिलान करो। भ्रमते भव में जीव को साथ न दे पितुमात, एक अकेला ही भ्रमे होकर यहाँ अनाथ। भ्रमते भव में जीव को, भ्रमते भव में जीव को साथ न दें पितुमात। अब कैसे साथ, साथ देना भी चाहें तो कैसे दें? एक अकेला जीव ही, एक अकेला ही भ्रमे होकर यहाँ अनाथ, अनाथ होकर के यहाँ पर एक अकेला ही भ्रमता रहता है, भ्रमता रहता है, भटकता रहता है, भटकता रहता है। कोई और छोर नहीं, कोई शरण नहीं, कोई सहारा नहीं। सबको अपनी अपनी पड़ी है, सब अपनी अपनी चिंता में है। कौन किसकी चिंता करे, कौन किसकी फिक्र करे। संसार स्वार्थ का है। जब अनुकूलता है तो एक दूसरे पर ध्यान जाता है, और परेशानी आती है तो फिर व्यक्ति को खुद अपना ही ध्यान रहता है, बाकी दूसरे का नहीं रहता। ये संसार की विचित्रता है। और ऐसे विचित्र संसार में क्या कहा गया है कि परिभ्रमण करते हुए जीव के साथ माता पिता, परिवार, स्वजन, परिजन हैं, पुर गोपुर, मोहल्ले वाले, कुटुंब, अड़ोसी पड़ोसी कोई भी साथ नहीं दे पाते। और यह जीव सदा अकेला ही परिभ्रमण करता रहता है और अपने किए हुए पुण्य पाप का, कर्मों का फल भोगता रहता है। राजघराने में जन्म भी हो गया तो दर दर में भटकना पड़ता है। जंगलों में, शमशान में जन्म हो गया तो सिंहासन मिल जाते हैं। क्या है ये बताओ? जन्म शमशान में हुआ है और बड़े होने पर सिंहासन ताज मिल गया।
जन्म राजघराने में हुआ है और बन बन भटकना पड़ रहा है। क्या है? किसकी वजह से? कौन कर रहा? कोई नाराज हो गया इसलिए हम ऐसे हो गए, किसी ने प्रसन्न हो के हमको ऐसा कर दिया? नहीं, अपना अपना कर्म, अपना अपना कर्म, अपने अपने कर्म का फल भोगे संसार। क्या? अपने अपने कर्म का फल भोगे संसार। एक खसटट्टी सींचता, एक ले रहा बाहर। अंदर बैठा एक ठंडी हवा ले रहा है और एक धूप में खड़ा होकर के पानी सींच रहा है खसखस की टटिया पर। किस टटिया पर? खसखस की टटिया पर पानी सींच रहा है और एक अंदर अंदर ठंडक ले रहा। अब ये दोनों ऐसे क्यों बन गए? बन गए अपने अपने कर्म का फल भोगे संसार। इस तरह से इस गाथा का ये सार हुआ।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक थे श्री सुरेंद्र कुमार मोदी, श्रीमती सुधा मोदी, पुत्र एवं पुत्रवधू श्री सुदीप कुमार मोदी, श्रीमती हेमा मोदी, भाई एवं भाभी श्री राकेश कुमार मोदी, श्रीमती कीर्ति मोदी, श्री सतीश कुमार मोदी, श्रीमती सरिता मोदी, भतीजा एवं भतीजी प्रियंक मोदी, सची मोदी, सम्यक मोदी, श्रेया अनिका, अव्यय, अव्यान मोदी एवं समस्त मोदी परिवार, Katni, Madhya Pradesh. Firm Surendra stationery mart, Katni, Madhya Pradesh. Modi enterprises, Katni, Madhya Pradesh.